दिग्विजय सिंह ने युवा कांग्रेस कार्यकर्ताओं को आरएसएस से सीखने की दी नसीहत। जी हाँ, दिग्विजय सिंह का एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें वे कांग्रेसियों को राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से सीखने की सलाह देते नजर आ रहे हैं। दिग्विजय सिंह ने कहा कि हमें आरएसएस से सीखने की जरूरत है, हालांकि हम उनके कट्टर विरोधी हैं, क्योंकि वे दिमागी खेल खेलते हैं और वे कभी विरोध नहीं करेंगे, कभी प्रदर्शन नहीं करेंगे, पिटाई भी नहीं करेंगे और कभी जेल नहीं जाएंगे, लेकिन वे हमें जेल भेज देंगे। दिग्विजय सिंह के कहने का मतलब है कि हमें भी उन्हीं की तरह बनना होगा और उनकी तरह ही काम करना होगा। रक्षाबंधन पर लाडली बहनों को मिलेगा बड़ा तोहफा। मध्य प्रदेश की सवा करोड़ लाडली बहनों के लिए एक जरूरी खबर है। मध्य प्रदेश की मोहन सरकार अगस्त के महीने में भी रक्षाबंधन से पहले ही लाडली बहनों के खातों में योजना की पंद्रहवीं किस्त ट्रांसफर कर देगी। संभावनाएं हैं कि रक्षाबंधन पर सरकार लाडली बहनों को राशि बढ़ाकर तोहफा भी दे सकती है। बता दें कि पिछले साल रक्षाबंधन पर तत्कालीन CM ShivrajSinghchouhan ने ladli behna योजना के तहत मिलने वाली राशि में दो सौ पचास रूपए का इजाफा कर प्रदेश की करोड़ों लाडली बहनों को राखी का तोहफा दिया था। वहीं इस बार भी सरकार लाडली बहनों को बड़ा तोहफा दे सकती है, हालांकि इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। स्वयं को भगवान बताने वाले बाबा और कथावाचकों पर संतों का फूटा गुस्सा। जी हाँ, देश भर में स्वयं को भगवान बताने वाले बाबाओं और कथावाचकों की भरमार हो गई है। इन लोगों से संतों में जबरदस्त नाराजगी है। खुद को भगवान बताने वाले बाबाओं कथावाचकों पर संतों ने कड़ी कार्रवाई का ऐलान कर दिया है। उज्जैन में अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष महंत रविंद्रपुरी ने इस संबंध में बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा कि जो कथावाचक बाबा स्वयं को भगवान बता रहे हैं उन पर प्रतिबंध लगाया जाएगा। वहीं महंत रविंद्रपुरी ने सनातन धर्म के प्रति योगदान देने के लिए पीएम नरेंद्र मोदी और यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ की प्रशंसा की। मध्य प्रदेश के ग्वालियर में अग्निवीरों की भर्ती शुरू होगी। तेरह दिन तक चलेगी अग्निवीरों की भर्ती। भारतीय सेना में नौकरी का अच्छा अवसर आया है। मध्य प्रदेश के ग्वालियर में अग्निवीरों की भर्ती शुरू होगी। भारतीय सेना ने इसके लिए शेड्यूल जारी कर दिया है। इसके अनुसार ग्वालियर के दिव्यांग खेल स्टेडियम में शारीरिक परीक्षा होगी और दो अगस्त से बारह अगस्त यानी तेरह दिनों तक चलने वाली इस परीक्षा का ग्वालियर, शिवपुरी, दतिया, भिंड, मुरैना, टीकमगढ़, छतरपुर, श्योपुर, सागर और निवाड़ी जिले के युवा भाग ले सकेंगे। दिल्ली में फिर बढ़ा शिवराज सिंह चौहान का कद, बीजेपी ने सौंपी ये बड़ी जिम्मेदारी। जी हां, वर्तमान में मोदी कैबिनेट में केंद्रीय कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान को एक नई जिम्मेदारी मिल गई है। दरअसल मंगलवार शाम केंद्र सरकार ने नए नीति आयोग का गठन किया है। लोकसभा चुनाव संपन्न होने के करीब डेढ़ महीने बाद नया नीति आयोग पूरा आकार ले चुका है और इसमें मध्य प्रदेश के पूर्व सीएम शिवराज सिंह को जगह दी गई है और शिवराज सिंह चौहान को नीति आयोग का पदेन सदस्य बनाया गया है। कार से नीचे उतरते ही टीचर पर गिरी बिजली, हुई मौत। मध्य प्रदेश के देवास में एक हैरान कर देने वाली घटना सामने आई है। यहाँ एक टीचर की बिजली गिरने से मौत हो गई। हैरानी की बात यह है कि टीचर ने महज कुछ सेकंड के लिए ही कार से उतरे थे और उन्हीं चंद पलों में बिजली के रूप में मौत उन तक पहुंच गई। घटना देवास के खातेगांव की है, जहां टीचर की मौत के बाद परिवार पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा है।
बीजेपी के नए विधायक कमलेश शाह का मंत्री बनने का टूट गया सपना। जी हां, मोहन कैबिनेट में शामिल होने का सपना संजोए नवनिर्वाचित बीजेपी विधायक कमलेश शाह को बड़ा झटका लगा है, क्योंकि मंत्री बनने का उनका सपना टूटता दिखाई दे रहा है। बताया जा रहा है कि कमलेश शाह कांग्रेस छोड़कर आए तो उन्हें मंत्री बनाने का आश्वासन दिया गया था, लेकिन जब पत्रकारों ने CM मोहन यादव से कमलेश शाह के मंत्री पद की शपथ लेने का सवाल पूछा तो सीएम मोहन ने कहा, सरकार पाँच साल की होती है, अभी सिर्फ विकास करने की जरूरत है। मुख्यमंत्री ने सभा में कहा, अमरवाड़ा की जीत जनता एवं लोकतंत्र की जीत है, वही चुनाव के समय किए गए हर वादे आश्वासन पूरे किए जाएंगे। महिला कांग्रेस की बैठक में घमासान, अलका लांबा ने जूता मारने को कहा। जी हां, प्रदेश कांग्रेस कार्यालय में आयोजित महिला कांग्रेस की बैठक में जमकर हंगामा हो गया है। कांग्रेस की महिला नेता मधु शर्मा का आरोप कि महिला कांग्रेस की राष्ट्रीय अध्यक्ष अलका लांबा ने उन्हें जूता मारकर बैठक से बाहर करने की धमकी दी है और साथ ही मधु शर्मा ने अलका लांबा के ऊपर गंभीर आरोप लगाए हैं और राहुल गांधी से शिकायत की बात कही है। हालांकि मीडिया ने जब अलका लांबा से इसे लेकर सवाल किया तो उन्होंने इसे लेकर जवाब नहीं दिया। वहीं इस बात को लेकर भाजपा कांग्रेस पर हमलावर हो गई है। MP police constable physical test की तारीखें घोषित। मध्य प्रदेश पुलिस मुख्यालय भोपाल की ओर से कांस्टेबल भर्ती परीक्षा प्रक्रिया के अंतर्गत होने वाले फिजिकल टेस्ट के लिए तारीखें घोषित कर दी गई हैं। पुलिस आरक्षकों के 7,411 पदों पर भर्ती के लिए शारीरिक दक्षता परीक्षा 23 सितंबर से शुरू होगी, जो 9 नवंबर तक चलेगी। बता दें कि साल 2023 में 12 अगस्त से 12 सितंबर के बीच कर्मचारी चयन मंडल ने ऑनलाइन परीक्षा आयोजित की थी, जिसका परिणाम 7 मार्च को जारी किया गया था, जिसके बाद अब फिजिकल टेस्ट की तारीखें घोषित कर दी गई हैं। रिटायर्ड फौजी निकला रेनकोट वाला लुटेरा। मध्य प्रदेश के इंदौर में पंजाब नेशनल बैंक की शाखा में मंगलवार को हुई दिन दहाड़े दस लाख लूट के आरोपी का पता पुलिस ने चंद घंटों के अंदर ही लगा लिया है। हालांकि अभी आरोपी पुलिस की गिरफ्त से बाहर है, लेकिन उसकी पहचान हो चुकी है और पुलिस ने उसके घर से लूट के चार लाख रुपए भी बरामद कर लिए हैं। वही आरोपी अरुण सिंह ने बैंक से लूटे हुए रुपयों में से पत्नी और बेटी को पचपन इंच का एलईडी टीवी शोरूम से दिलाया था और लूट के रुपयों में से चार लाख रुपए घर पर रखकर फरार हो गया है, जिसकी तलाश की जा रही है।